Hey guys, कैसे हो आप सभी दोस्तों। जैसे कि कल के वीडियो में बताए थे कि आज हम बात करने वाले हैं एलिफेंट बॉन्डिंग के ऊपर। सो दोस्तों आ गया एलिफेंट बॉन्डिंग का वीडियो। दोस्तों जो लोग नए हैं उन लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि ये भाई Elephant Bond या फिर कल का वीडियो क्या है। दोस्तों उन लोगों को बताना चाहेंगे कि एक सीरीज बना रहे हैं जिसमें हम बता रहे हैं कि what is black money, what is हवाला, या फिर black money को white money में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, उसका ही एक पार्ट है ये एलिफेंट बॉन्डिंग, जिसको लीगल मेथड कहा जाता है black money को white money में कन्वर्ट करने का इंडिया में। सो दोस्तों चलिए बात करते हैं और दोस्तों जानेंगे कि एलिफेंट बॉन्डिंग आखिर कैसे काम कर सक करता है और आप लोग कैसे अपने मतलब आपके पास अगर हो, ऐसा नहीं कि आप इलीगल काम करते हो, लेकिन आपके पास हो तो आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। सो let's begin. लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं कि हम है सौरभ चौधरी और ये है trend India channel. सो इस चैनल में हम बात करते हैं ऑनलाइन पे जुड़े हुए ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जैसे कि आगे भी ऐसे अपडेट आपको मिलता रहे। ओके तो दोस्तों आते हैं what is black money. तो ये बना चुके हैं, इसके ऊपर वीडियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। इसके ऊपर पूरा सीरीज है, पूरा बट मतलब वीडियो आपको कार्ड में मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन black money को white money में कैसे कन्वर्ट किया जाए लीगली और ये इलीगली, इसके ऊपर भी वीडियो बना चुके हैं। लेकिन उसी वीडियो में एक बात किए थे, एलिफेंट बॉन्डिंग नाम से एक बॉन्ड है जिसमें लीगल मेथड से आप अपना पैसा बहुत कम चार्जेस में black money को as a white money convert कर सकते हो। मतलब सौ रुपया को आप सिर्फ पंद्रह रुपया देके पूरे के पूरे पचासी रुपये को एज अ white money आप कन्वर्ट कर सकते हो। कोई भी लॉ या फिर कोई भी कानून आपके ऊपर एलिजिबल नहीं होगा, आपको कोई सजा नहीं होगा, आपका कोई जेल ये सब कुछ भी नहीं होगा, और आपका पूरा पैसा पचासी रुपया में, सौ रुपया में से पचासी रुपया पूरा का पूरा व्हाइट हो जाएगा। इसका हिसाब कभी भी आपको मांगा नहीं जाएगा, इसको जहां चाहो वहां खर्चा कर सकते हो। सो, दोस्तों जान लेते हैं एलिफेंट बॉन्डिंग क्या है, बॉन्ड क्या है। तो उससे पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि बॉन्ड आखिर होता क्या है। दोस्तों ये बॉन्ड एक ऐसा मतलब ये कोई इक्विटी की तरह नहीं है कि घटते बढ़ते रहता है। दोस्तों जैसे कि किसी कंपनी को या फिर सरकार को जब बहुत सारा पैसा चाहिए होता है तो वो बॉन्ड इशू करती है। ये दोस्तों एकदम फिक्स्ड होता है, ऐसा बहुत ज्यादा मतलब इसमें उतार चढ़ाव नहीं होता है और आपको एक फिक्स्ड रिटर्न इसमें मिलता है, ठीक है। सरकारी बॉन्ड हो तो उसमें बहुत मतलब इसका पैसा डूबने का चांस ना के बराबर होता है और जो लेकिन उसमें जो है रिटर्न भी कम होता है। लेकिन अगर पब्लिक बॉन्ड हो, ठीक है, पब्लिक कंपनीज का बॉन्ड हो, तो उसमें जो है रिटर्न्स ज्यादा मिलते हैं, लेकिन उसका डूबने का चांस थोड़ा सा ज्यादा रहता है, लेकिन ना के बराबर ही होता है, ठीक है। तो अभी ये आप जान लिए कि बॉन्ड क्या होता है, लेकिन अभी जान लेते हैं कि Elephant Bond क्या होता है। दोस्तों बहुत सारा लोगों का जो मतलब black money हो बाहर के अब्रॉड में जो बैंकों में फंसा हुआ है, मतलब रखे हैं इंडिया में तो रख नहीं सकते उसको, मतलब बताना पड़ेगा कि ये यहाँ पे है मेरा पैसा, या फिर उसका जो हिसाब तो नहीं दे पाएंगे वो, इसलिए क्या करते हैं वो लोग अब्रॉड में रखते हैं। तो वो सरकार ने एक इशू किया है कि अगर वो वो लोग अपना पैसा, ठीक है, अगर इंडिया में लाते हैं और इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं एलिफेंट बॉन्डिंग में, ठीक है, तो मतलब आपके पास अगर दस करोड़ रुपए है जो कि एक black money है, अगर आप उसको मतलब एज अ व्हाइट कन्वर्ट करना चाहते हो और एलिफेंट बॉन्डिंग में इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो जिसका दस करोड़ में से चालीस परसेंट यानी चार करोड़ रुपए आपको Elephant Bond में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, जो कि एक लॉकिंग पीरियड होगा, ठीक है। लॉकिंग पीरियड में दस पंद्रह पंद्रह बीस साल का लॉकिंग पीरियड होगा जिसमें आप उस पैसे को छू नहीं सकते और उसमें आपको टेन परसेंट फिफ्टीन परसेंट कुछ ऐसा रिटर्न मिलेगा, ठीक है। वो चालीस मतलब चार करोड़ रुपए का चालीस परसेंट, ठीक है। और जो आपको रिटर्न मिलेगा उसके मतलब पंद्रह साल बाद जब विड्रॉल कर पाओगे तो उसका जो रिटर्न मिला आपको, मतलब चार करोड़ का सोचो दस लाख रुपए आपको मिला दस साल बाद, ओके, तो उसका पचहत्तर परसेंट आपका पैसे का नहीं, आपके वो जो इंटरेस्ट आया उसका पचहत्तर परसेंट सरकार रख लेगा। मतलब चार करोड़ का जो इंटरेस्ट आया पंद्रह सालों में उसका पचहत्तर परसेंट दस लाख जो होता है, दस लाख में से साढ़े सात लाख सरकार रख लेगा और आप चार करोड़ ढाई चार करोड़ दो लाख पचास हजार रुपए आप ले सकते हो, ठीक है, दस साल बाद, पंद्रह साल बाद जो लॉकिंग पीरियड होगा। अभी आप लोग बोलेंगे कि चालीस परसेंट रुपया चार करोड़, बाकी का छह करोड़ का क्या होगा, मतलब साठ प्रतिशत हिस्से का क्या होगा। तो साठ प्रतिशत हिस्से का पंद्रह परसेंट मतलब छह करोड़ का पंद्रह परसेंट जो है मतलब डेढ़ करोड़ होता है शायद, हाँ डेढ़ करोड़ होता है, तो वो सरकार एज अ पेनल्टी आपसे ले लेगा, मतलब ऐसा चार्ज कह लो, इनकम टैक्स कह लो या फिर पेनल्टी कह लो, वो सरकार ले लेगा आपसे। और जो उसमें साढ़े चार करोड़ रुपया बचा यानी पैंतालीस प्रतिशत हिस्सा, वो तब के तब जब आपने वो दिखाया कि मेरे पास इतना है black money, तो तब के तब आप साढ़े चार करोड़ रुपया मिल गया। पंद्रह साल बाद आपको वो पैसा मिल गया जो चार करोड़ होता है, तो मतलब आपको सिर्फ पंद्रह परसेंट देना पड़ा और आपका सारा पैसा मतलब दस करोड़ में से डेढ़ करोड़ आपसे आप, आपको पेनल्टी देना पड़ा और बाकी का जो पैसा है वो आपका हो गया as a directly white money, जिसमें आपको कोई भी लॉ या फिर कुछ भी आपको एलिजिबल नहीं होता, जिसमें आपको कोई भी सजा नहीं होगा, कोई भी हिसाब नहीं दिखाना पड़ेगा, आपका पैसा डायरेक्टली जो है व्हाइट में कन्वर्ट हो जाएगा। दोस्तों ये है बेसिकली एलिफेंट बॉन्डिंग, जिसको बहुत लोग जानते हैं, ये आने वाला है दोस्तों। आएगा तो बहुत इंडियन इकोनॉमी को हेल्प होगा, क्योंकि वो जो पैसा जो बंद के रहता है पंद्रह साल के लिए, वो सरकार वो अपने कामों पे, ठीक है, मतलब खुद के कामों पे नहीं, देश के कामों में, सर के ये सब बनाने में जो हेल्प होगा, इंडियन इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा। जब ये सब होगा तो रुपए का वैल्यू भी जो है वो भी बढ़ेगा। तो दोस्तों ये था कुछ एलिफेंट बॉन्डिंग, उम्मीद है आपको पूरा समझ आया हुआ है। कोई भी और डाउट बच के रह गया नीचे कमेंट पे बताइए, आइडिया बचा है तो कोई कमेंट पे बताइए, उसके ऊपर अलग से वीडियो बना देंगे। दोस्तों इस वीडियो को अगर अच्छा लगा हो तो लाइक बनता है गाइज, और दोस्तों को जना बताना चाहते हो कि Elephant Bond क्या होता है या फिर उनके पास थोड़ा बहुत है आपको लगता है तो उनको शेयर कर दो, उनको थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा। और दोस्तों इसी तरीके का वीडियो चाहते हो तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को हिट कर दो, आगे भी ऐसे अपडेट चाहते हो। दोस्तों खत्म करते हैं आज का टॉपिक, कल मिलेंगे ऐसे ही दमदार यूनिक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।